The question is one micro ampere is equal to what. ये जो साइन आप लोग देख रहे हैं ना बच्चों, ये जो साइन आप लोग देख रहे हैं, ये साइन, इसको हम लोग बोलते हैं माइक्रो। क्या बोलते हैं? माइक्रो। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक माइक्रो कितना के बराबर होता है। तो आप लोग ध्यान रखिए कि माइक्रोमीटर हो, माइक्रो एम्पियर हो या माइक्रो कुछ भी हो, एक माइक्रो जो होगा वो हमेशा बराबर होगा ten to the power minus six के। ओके, तो यहाँ पूछा जा रहा है one micro ampere is equal to कितना है, तो वन माइक्रो एम्पियर कितने के बराबर हो जाएगा? Ten to the power minus six ampere. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। क्लियर है बच्चों? अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन अब देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेम क्वेश्चन है कि वन मिली एम्पियर कितना होता है। मीन्स ये क्वेश्चन है one milli ampere is equal to what. तो यहाँ हम लोग को जानना है कि एम का मतलब क्या है। तो ये एम जो है ना, इसका मतलब होता है मिली। क्या होता है? मिली। और ये मिली बराबर होता है ten to the power minus three के। ठीक है, तो अब यह मिलीमीटर हो, मिली एम्पियर हो, मिली कहीं भी लग जाए ना, तो आपको क्या समझना है, ten to the power minus three. तो इसलिए वन मिली एम्पियर कितने के बराबर हो जाएगा? Ten to the power minus three ampere. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र है। तो प्रतिरोध का मतलब क्या होता है बच्चों, हम लोग को ये जानना होगा प्रतिरोध का मतलब क्या होता है। जो रेजिस्टेंस हम लोग पढ़ते हैं ना, रेजिस्टेंस electricity में, उसी को हिंदी में हम लोग क्या करते हैं, प्रतिरोध। इसके लिए जो फार्मूला दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था? ओम के द्वारा दिया गया था। क्या दिया गया था? V is equal to I R. तो यहाँ से हम लोगों को क्या मिल जाएगा कि R is equal to V by I. तो ये हमारा फार्मूला निकल के सामने आ गया, R is equal to V by I. अब देखिए तो है इसमें तो कौन सा ऑप्शन है? बी। तो इसलिए हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। क्लियर है? अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि धारा में आवेश रहते हैं। धारा में आवेश रहते हैं। यहाँ धारा का मतलब क्या है बच्चों? यहाँ धारा का मतलब है विद्युत धारा, मतलब Electric Current. यहाँ धारा का मतलब क्या हो जाएगा? विद्युत धारा, Electric Current. ओके, और आवेश, आवेश का मतलब क्या हुआ? चार्ज। आवेश का मतलब हो जाएगा चार्ज, जिसको हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं। तो ये पूछ रहा है कि धारा में आवेश किस स्थिति में रहते हैं। ऑप्शन है विरामावस्था में, गति की अवस्था में, किसी भी अवस्था में रह सकते हैं, इनमें से कोई भी नहीं। तो आप लोग ध्यान भी रखिएगा कि जो Electric Current होता है ना, ये फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसलिए जब भी धारा में आवेश का बात होगा ना, ये हमेशा और हमेशा किस अवस्था में रहेगा? गति की अवस्था में। ठीक है, तो धारा में आवेश रहते हैं किस अवस्था में? गति की अवस्था में, क्योंकि वास्तव में आवेश के गति के कारण ही धारा उत्पन्न होती है। ठीक है बच्चों, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
हाँ, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेम वैसा ही है। स्थिर विद्युत में आवेश पूछ रहा है। स्थिर विद्युत में आवेश, स्थिर विद्युत का मतलब क्या हो गया? स्थिर विद्युत का मतलब हो गया इलेक्ट्रोस्टेट। क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रोस्टेट। ठीक है बच्चों, इलेक्ट्रोस्टेट। तो स्थिर विद्युत जैसा कि नाम ही है स्थिर, तो इसलिए इसमें जो आवेश रहेगा यानी कि जो चार्ज रहेगा वो किस अवस्था में रहेगा? विरामा अवस्था में। तो इसलिए ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, आवेश को ही हिंदी इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? चार्ज। आवेश को ही इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? C H A R G E charge. और इसको हम लोग डिनोट करते हैं क्यू से। ठीक है बच्चों, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्न में कौन सा संबंध सत्य है। तो हम लोग जानते हैं कि ओम्स लॉ क्या है बच्चों, हम लोग पहले से ही जान रहे हैं बच्चे कि ओम्स लॉ क्या है, V is equal to I R, यही ना है ओम्स लॉ। ठीक है, तो यहाँ पे है तो हमारा ऑप्शन ए बी और सी, तो सी क्या है, सही है। ठीक है, अब आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक एचपी कितने अश्वशक्ति के बराबर होता है? तो सबसे पहले तो हम लोग को ये जानना है कि एचपी का मतलब क्या होता है। तो एचपी का मतलब होता है हॉर्स पावर, और जिसको हिंदी में हम लोग क्या बोल सकते हैं, अश्वशक्ति। क्या होता है? Horse power, P O W E R, horse power. और एक एचपी जो होता है ये होता है सेवन फोर सिक्स वाट के बराबर। चूँकि ये शक्ति का यूनिट है तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा यूनिट, वाट हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, आप लोग को याद रखना है कि वन एच पी जो है वो सेवन फोर्टी सिक्स वाट के बराबर होता है। क्लियर है बच्चों? आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, ऑप्शन जनित, मोटर, अमीटर, गैल्वेनोमीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जनित। आइए अब समझ लेते हैं कि इसमें कंसेप्ट क्या है, कंसेप्ट जानना बहुत जरूरी है। क्वेश्चन क्या है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, मतलब इसमें किस किसके उपयोग से हम लोग विद्युत धारा बनाते हैं? तो जनित के उपयोग से। जनित को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जनरेटर। जनरेटर। शादी ब्याह में आप लोग देखते हैं ना बच्चों, जो जनरेटर आता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, डीजल डालते हैं और उससे क्या होता है, electricity पैदा होता है, और जिससे हम लोग अपना शादी ब्याह में जो भी लाइट वगैरह रहता है वो जलाते हैं। तो ये हो गया जनित। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जनित। अब आइए ऑप्शन बी देखते हैं, मोटर। मोटर, ठीक है, ऑप्शन बी क्या है, मोटर। तो मोटर का काम क्या है, मोटर का काम है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को फिजिकल एनर्जी में बदलना। मतलब क्या हो गया कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना, और अच्छा बोले तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना। अब इसका एग्जांपल आप लोग पूछिएगा तो इसका बेस्ट एग्जांपल क्या हो जाएगा, हम लोग इलेक्ट्रिक मोटर के सहायता से घर में क्या करते हैं, पानी को ऊपर टंकी में चढ़ाते हैं ना, ठीक है, नेक्स्ट है आमीटर। तो आमीटर से आप लोग जानते हैं, हम आमीटर से हम लोग क्या मेजर करते हैं, electric current in the circuit. Ammeter से हम लोग क्या मेजर करते हैं बच्चे, electric current in the circuit. मतलब बोला जाए तो किसी भी परिपथ में विद्युत धारा का हम लोग जो माप करते हैं आमीटर से करते हैं। ठीक है, और गैल्वेनोमीटर से हम लोग क्या करते हैं, गैल्वेनोमीटर से हम लोग डिफ्लेक्शन पता करते हैं, ये पता करते हैं कि उस परिपथ में विद्युत धारा बह रही है कि नहीं बह रही है। ठीक, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि विद्युत हीटर की कुंडली में किसका प्रयोग किया जाता है, नाइक्रोम, टंगस्टन, तांबा और जात। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नाइक्रोम। अब वास्तव में नाइक्रोम क्या होता है, तो नाइक्रोम निकिल और क्रोमियम का मिश्र धातु होता है। निकिल और क्रोमियम का क्या होता है बच्चों, मिश्र धातु होता है। ठीक है, चूंकि इसका हीटिंग कैपेसिटी ज़्यादा होता है इसलिए हम लोग इसको विद्युत हीटर यानी इलेक्ट्रिक हीटर में यूज करते हैं। ठीक है, सेकंड ऑप्शन क्या है, टंगस्टन। तो आप लोग को मालूम है टंगस्टन का यूज हम लोग किस चीज़ में यूज करते हैं, बल्ब में यूज करते हैं। बल्ब के किस चीज़ में यूज करते हैं, फिलामेंट में यूज करते हैं। ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, तंतु, यानी बल्ब के तंतु में टंगस्टन का यूज होता है। क्लियर हो गया ना। चलिए आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किलोवाट मात्रक है। किलोवाट किस चीज़ का मात्रक है, के डब्ल्यू एच। किलोवाट घंटा किस चीज़ का मात्रक है, तो किलोवाट घंटा बट्टू किस चीज़ का मात्रक है बताइए। ये मात्रक है विद्युत ऊर्जा का, ये मात्रक है विद्युत ऊर्जा का। अब आप लोग कैसे इस चीज़ को जान सकते हैं बोलिए, तो आप लोग के घर में जो बिजली का बिल आता है ना, वो किस चीज़ में आता है, के डब्ल्यू एच में ही तो आता है। आप लोग ध्यान से देखिएगा, के डब्ल्यू एच किस चीज़ का मात्रक है, विद्युत ऊर्जा का। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहा जाता है। Option A ammeter, option B volt meter, option C galvanometer, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वोल्ट मीटर। क्लियर है। अब अमीटर से हम लोग क्या नापते हैं, तो अमीटर से हम लोग Electric Current आई नापते हैं। गैल्वेनोमीटर से हम लोग क्या मापते हैं, गैल्वेनोमीटर से हम लोग डिफ्लेक्शन मापते हैं कि उस परिपथ में किसी तरह का कोई करंट जा रहा है कि नहीं, फ्लो हो रहा है कि नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वोल्ट मीटर। क्लियर है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, ए और बी इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिए समांतर क्रम में, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमारा यहाँ पे कोई परिपथ है, ये हमारा कोई परिपथ है, ठीक है बच्चों, ये हमारा एक परिपथ है, ठीक है, क्लियर है ना। और हमको ये पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में पता करना है कि कितना वोल्टेज का फ्लो हो रहा है। तो जब भी हम यहाँ पे जो जोड़ेंगे, क्या जोड़ेंगे बच्चों? वोल्ट मीटर जोड़ेंगे, तो वो किस श्रेणी में जोड़ेंगे? वो हमेशा समानांतर क्रम में जोड़ेंगे। कैसे जोड़ेंगे? समानांतर क्रम में। याद है? क्लियर हो गया ना? तो वोल्ट हमेशा, वोल्ट मीटर जो होगा वो हमेशा कैसे जोड़ा जाएगा? वो हमेशा जोड़ा जाएगा, बोलिए बच्चों कैसे जोड़ा जाएगा? वो हमेशा जोड़ा जाएगा समानांतर में, यानी पैरेलल। आमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ते हैं? ठीक है बच्चों, आमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? तो आमीटर को विद्युत परिपथ में हम लोग जोड़ते हैं हमेशा श्रेणी क्रम में। ठीक है, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा कि आमीटर जब भी जोड़ा जाएगा विद्युत परिपथ में तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाएगा। क्लियर है ना बच्चों? आमीटर को जब भी हम लोग जोड़ेंगे तो कैसे जोड़ेंगे? श्रेणी क्रम में। क्लियर है? और वोल्ट मीटर हमेशा समानांतर क्रम में जोड़ा जाएगा। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन, बैटरी में किस प्रकार से धारा प्राप्त होती है? ठीक है, एसी, डीसी, एसी और डीसी दोनों इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि बैटरी से हमेशा हम लोग को कैसी धारा मिलती है? डीसी। डीसी मतलब क्या हो गया बच्चों? तो डीसी मतलब हो गया डायरेक्ट करंट। क्या हो जाएगा? Direct current. और इसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं? दिष्ट धारा। तो बैटरी से हमेशा हम लोग को कैसी धारा मिलेगी? दिष्ट धारा। और जो हमारे घर में जो करंट आता है बिजली विभाग से, वो करंट कैसा है? एसी। तो एसी को हम लोग क्या बोलते हैं? अल्टरनेटिंग करंट। क्या बोलेंगे बच्चों? अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग करंट। ठीक है, और हिंदी में इसको क्या बोलेंगे? प्रत्यावर्ती धारा। तो आप लोग को क्या ध्यान रखना है कि बैटरी से हमेशा हम लोग को क्या मिलेगा? दिष्ट धारा। बैटरी से हम लोग को हमेशा क्या मिलेगा? दिष्ट धारा, यानी कि डायरेक्ट करंट। और हमारे घर में जो बिजली का सप्लाई होता है वो क्या होता है? एसी। तो हमारा यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? डीसी। क्लियर है ना बच्चों? आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा? प्रतिरोध पूछा जा रहा है। तो यहाँ हम लोग को क्या दिया गया है? यहाँ हम लोग को दिया गया है V का वैल्यू 220, ठीक है, और करंट का वैल्यू I कितना दिया गया है? 2 एम्पियर। क्लियर है? और हम लोग के पास फार्मूला क्या है? V equal to I R. तो यहाँ से हमारा R क्या निकल जाएगा? V by I हो जाएगा ना बच्चों। तो यहाँ पे हमारा 220 है ना V, ठीक है ना, और उसके बाद I कितना है? 2। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा बच्चों? 110, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा? 110 ओम। ऑप्शन क्या है? 55 ओम, 10 ओम, 220 ओम। तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर? डी हो जाएगा, 110 ओम। क्लियर है ना बच्चों? आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है?
देखिए अगला क्वेश्चन का 10 एवं ओम एवं 20 ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध होगा।
कह रहा है।
समतुल्य प्रतिरोध आपसे पूछा जा रहा है श्रेणी क्रम में, तो आप लोग ध्यान रखिएगा समतुल्य प्रतिरोध को हम लोग हमेशा आर इक्विवेलेंट से लिखते हैं और श्रेणी क्रम में ये हमेशा होता है R one plus R two plus R three, जितना भी हो हम लोग उसको डायरेक्ट जोड़ेंगे ना तो श्रेणी क्रम में प्रतिरोध निकल जाएगा सीरीज में, ठीक है। तो 10 और 20, तो 10 और 20 जोड़ देंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा ना। तो इसलिए हमारा आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, हमारा आंसर हो जाएगा 30। ऑप्शन में क्या है, ए बी सी डी, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी, ठीक है। कंसेप्ट यहाँ बता देते हैं, अगर यही श्रेणी क्रम ना होकर समानांतर क्रम होता तो सब कुछ सेम रहता, सिर्फ आर इक्विवेलेंट के जगह वन बाई आर इक्विवेलेंट हो जाता और ये आर वन आर टू के जगह one by R one plus one by R two हो जाता, बाकी सब सेम वैसा ही रहता, ठीक है। यानी बट्टा में करके निकालेंगे तो हम लोग का क्या निकल जाएगा, समानांतर क्रम में निकल जाएगा जो समतुल्य प्रतिरोध का वैल्यू, ठीक है बच्चों। आइए अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। विद्युत बल्ब यानी कि इलेक्ट्रिक बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है। तंतु मतलब क्या बच्चों, फिलामेंट। ये हमसे पूछ रहा है फिलामेंट, ठीक है। तो हमसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है। तो बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है, टंगस्टन का। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि विभवांतर का मात्रक होता है, यानी हमसे क्या पूछा जा रहा है, विभवांतर का मात्रक। तो यहाँ ध्यान देने वाला बात है कि जो विभव का मात्रक होता है ना बच्चों, वही किस चीज़ का मात्रक होता है, वही विभवांतर का भी मात्रक होता है। और हम लोग जानते हैं कि विभव का मतलब क्या क्या होता है, वोल्ट, ठीक है। तो विभवांतर का भी मात्रक क्या होगा, वोल्ट।